Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
दोस्तों, ऐसे तो आलू गोभी, आलू मटर की सब्ज़ी खा खा कर मन बोर हो जाता है। तो आज मैं लाई हूँ रेसिपी, बहुत ही इजी है और जल्दी बन जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। आलू गोभी और मटर की मिक्स सब्ज़ी है, हलवाई स्टाइल या कह लीजिए ढाबा स्टाइल में हम बनाएंगे इसे। तो सबसे पहले गैस पर कढ़ाई चढ़ा लेनी है आपको, भारी तले की कढ़ाई का इस्तेमाल करें। इसमें डाला है मैंने डेढ़ से दो चमचा सरसों का तेल, यानी कि जो चमचा होता है ना जिससे हम सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं, टेबल स्पून कह लें तो चार टेबल स्पून के लगभग यहाँ पे तेल डाला है। जैसे कम या ज़्यादा होगा हम आगे और भी इसे तेल को घटा बढ़ा सकते हैं। तो तेल एकदम अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। देखिए कलर चेंज हो गया है, एकदम धुआं छोड़ने लगे जब तेल हमारा, तब हम इसमें गोभी के फ्लोरेट्स डालेंगे। तो गोभी को हमने धुल लिया है बहुत ही अच्छे से, जिससे इसके कीड़े वगैरह निकल जाएं, और इसके बाद हमने इसे अच्छे से सुखा लिया है ड्रेनर में डाल के। और गोभी के जो फ्लोरेट्स हैं आप देख रहे हैं, हमने थोड़े से गोल गोल मोटे मोटे ही किए हुए हैं। इसका जो लंबा वाला डंठल है वो मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, इसलिए मैंने वो वाला पार्ट इसका थोड़ा ज़्यादा कट कर दिया है। अब गोभी में देखिए कितना बढ़िया कलर आने लगा है। ऐसा कलर दोस्तों तभी आता है जब आप एकदम गर्मा गर्म तेल में और हाई फ्लेम पे ही इसे फ्राई करेंगे। तो डीप फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़े से तेल में भी हम इसे एकदम डीप फ्राई जैसा ही बना सकते हैं। तो 50% के लगभग कुक कर लिया है हमने, इसे फ्राई कर लिया है, कलर अच्छा आ गया है बाहर, तो हम इसे अलग निकाल लेंगे। और अब हमने डाला हुआ है, यानी कि आलू रखा है काट कर और धो के अच्छे से सुखा के, तो इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। अगर आलू ज़्यादा हैं तो आप थोड़े-थोड़े करके फ्राई कर लीजिए। आँच को एकदम हाई रखना है, यानी कि फ्लेम को बढ़ाकर ही रखना है जब तक ये सारी चीज़ें फ्राई ना हो जाएं। आलू को मैंने लंबा लंबा काटा हुआ है क्योंकि ये जो सब्ज़ी बनेगी हमारी ये थोड़ी सी सूखी सूखी ढाबा स्टाइल जैसी बन करके तैयार होगी। एकदम सूखी भी नहीं होगी और रसेदार भी नहीं होगी, एकदम बीच वाली कंसिस्टेंसी इसकी रहेगी। इसलिए लंबा आलू काटा है मीडियम मोटाई का। गोल आलू मुझे इस सब्ज़ी में थोड़ा कम पसंद है और गोल आलू पकने में भी टाइम ज़्यादा लेता है। अच्छे से पलट पलट कर हम इसे पकाते रहेंगे। सर्दियों वाला जो नया आलू होता है ना, वो ये आलू है। तो अगर आप पुराना आलू लेते हैं तो उसकी सब्ज़ी और भी अच्छी बनती है और वो ज़्यादा अच्छे से फ्राई होती है, क्योंकि वो आलू थोड़ी सी वैक्सी होती है, यानी कि चिकनी होती है। अच्छे से फ्राई करेंगे। दोस्तों ये वीडियो मेरी काफ़ी दिनों बाद आ रही है क्योंकि जो है मेरी तबीयत नहीं ठीक थी, दो महीने से मेरा गला बहुत ज़्यादा ख़राब था, मैं वीडियोज़ वॉइस ओवर नहीं कर पा रही थी, इस वजह से आ, मैं ये वीडियो काफ़ी दिन बाद आपको दे पा रही हूँ। सो चलिए अब हमने डाल दिए हैं एकदम लास्ट में मटर। जब आपको लगे कि हमारे आलू है ना एकदम फ्राई होने ही वाले हैं, तो बस उससे एक मिनट पहले आप मटर डाल दीजिए।
मटर को फ्राई करना यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। वैसे तो मटर पक जाएगा ऐसे भी, लेकिन जो मटर की स्मेल होती है ना वो आ जाएगी सब्ज़ी में और जो सब्ज़ी का टेस्ट है ना वो एकदम मटर ज़्यादा खुशबूदार लगेगा इसमें और बाकी सब्जियों की खुशबू जो है वो धीमी पड़ जाएगी। इसलिए मटर को थोड़ा फ्राई करना ज़रूरी है। ज़्यादा फ्राई ना करें, उससे वो चटक के बाहर आने लगता है तेल के। अच्छे से इन्हें हमने निकाल दिया है तेल को अच्छे से निचोड़ते हुए। सारे मटर के दाने निकाल लीजिए। अब देखिए जो तेल है ना दोस्तों, एकदम सफिशियंट तेल बच गया है हमारा। अगर आपको लगे कि आपके पास ज़्यादा तेल रह गया है कढ़ाई में तो आप थोड़ा कम भी कर सकते हैं और अगर आपको लगे कि इसमें तेल कम है तो आप इसे थोड़ा डाल भी सकते हैं, क्योंकि इसे आप गेस्ट के लिए भी बना सकते हैं, स्पेशल ओकेजन में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, उसे सिलबट्टे में पीसा है, इसलिए जो पेस्ट है ना वो चिकना है और थोड़ा सा निकला है। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर अपने स्वाद के हिसाब से ही आप डालिए। बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे कि जो ये मसाले हैं फूल जाएं, जले नहीं और इन्हें पकाने में आसानी हो जाए। जीरा डाल दिया है आधा चम्मच। कोई खड़ा मसाला मैं यहाँ पे इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, कोई भी ख़ास झंझट नहीं कर रही हूँ। तो दोस्तों अगर आपके पास में सिलबट्टा है तो आप सिलबट्टे में ही प्याज और लहसुन को पीसिएगा। मैंने यहाँ पे प्याज, लहसुन, अदरक तीनों चीज़ों को एक साथ ही पीस लिया है। आप चाहे तो जो ताज़ी लाल मिर्च होती है, जो हरी मिर्च हम बाज़ार से लाते हैं लाल हो जाती है, उससे भी पीस लें। कभी आप ऐसे सब्ज़ी बना के देखें, बहुत ही चटपटी बनती है, बहुत अच्छा कलर आता है। लाल पाउडर जो मिर्ची होती है, पिसी मिर्ची, उसका इस्तेमाल ना करके आप कभी ताज़ी मिर्च का इस्तेमाल करें। मसाले में मैंने थोड़ा सा डाल दिया है जो कलर वाली मिर्ची होती है, कश्मीरी लाल मिर्ची ये नहीं है, ये हमारे यहाँ कानपुर में लोकली मिलती है, इसे रोगनी मिर्च बोलते हैं, तो वही मैंने डाला, इससे बहुत ही अच्छा रोगन आता है। तो बस थोड़ा सा डाल दिया है मसाला, लगभग भुन गया है, तेल ऊपर तैरने लगा है, तब हम यहाँ पर डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर को एकदम बारीक चॉप करके। कोई प्यूरी वगैरह हमने यहाँ नहीं बनाई है। आप चाहे तो प्याज को पीसने के बजाय ग्रेट कर सकते हैं, यानी कद्दूकस भी कर सकते हैं। टमाटर डालने के बाद थोड़ा सा नमक डालना ज़रूरी होता है, जिससे कि टमाटर हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए और पानी जल्दी से अपना रिलीज़ कर दे। मसाले को यहाँ अच्छे से भूनना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि ये सब्ज़ी हमारी ग्रेवी वाली नहीं है, क्योंकि इसे हम इतना ज़्यादा तो पका नहीं पाएंगे कि बहुत ज़्यादा तेज़ आंच में पकाएंगे, धीमी धीमी आंच में। इसलिए हमेशा मेरी ये टिप रहती है, पिसे मसाले जब भी आप यानी कि प्याज वगैरह पीस के बनाते हैं तो जब तक उसे आप बहुत ही अच्छे से नहीं भुनेंगे, यानी प्याज की जो स्मेल होती है वो अगर नहीं चली जाएगी तब तक आपकी सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी और रंगत नहीं आएगी। प्याज हल्का भी कच्चा रहेगा तो वो बाद में सब्ज़ी में महकता है। तो बहुत ही अच्छे से मीडियम फ्लेम पे बराबर चलाते हुए अच्छे से इसे भूनिए जब तक तेल ऊपर तैरने ना लगे। साथ ही साथ जो मसाला है उसकी जो क्वांटिटी है वो कम ना हो जाए और एकदम गाढ़ा हो जाएगा मसाला।
तो देखिए रोगनी मिर्च डालने की वजह से इसमें रंगत बहुत ही सुंदर आता है। तो अब हमने यहाँ डाल देना है हरा धनिया। इसी स्टेज पर आप चाहे तो कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। वैसे मैं डालती हूँ ढाबा स्टाइल सब्जियों में, रेसिपीज़ में, लेकिन इस बार मैं थोड़ा सा अवॉइड कर रही हूँ कसूरी मेथी को, क्योंकि उसका जो टेस्ट है वो ओवर पावरिंग हो जाता है और जो गोभी और मटर वगैरह का टेस्ट है वो थोड़ा कहीं ना कहीं फीका पड़ जाता है। अब यहाँ डाल दिया है हमने घर का पिसा हुआ गरम मसाला। अगर घर पे गरम मसाला बनाने की रेसिपी आपको चाहिए तो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी और मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप बस इजीली जाइए, लिंक पे क्लिक कर दीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मसाला अच्छे से भून लिया है, तब हमने यहाँ पर डाल देना है इन सब्जियों को। और अब यहाँ पर हम गैस की आंच को थोड़ा सा धीमा करेंगे, यानी मीडियम करेंगे। अच्छे से मसाले में लपेट दीजिए सारी चीज़ों को। मसाला बहुत ज़्यादा भी नहीं था, जैसे आपने देखा कई बार होता है ना कि आलू गोभी का तो टेस्ट ही नहीं आता है, बस वो मसाले मसाले का ही टेस्ट आता है। तो वो सारी थोड़ी थोड़ी चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे ना तो एक जो सब्ज़ी आपकी बनेगी ना वो जो है बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार होगी। बहुत ज़्यादा खाने में मसालेदार भी नहीं होगी, सिंपल भी नहीं होगी और कम तेल मसाले में टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी। बस इसी तरीके से थोड़ा सा आप इसे दो चार मिनट के लिए भून लीजिए, जिससे कि ये मसाले के साथ में जो नमक वगैरह है आप यहाँ पर थोड़ा चेक कर सकते हैं। अब पानी डालेंगे, बहुत थोड़ा सा पानी डाला है मैंने, दो टेबल स्पून के जितना ही, यानी कि दो बड़ा चम्मच ही मैंने यहाँ पानी डाला है, जिससे कि जो मसाले नीचे रह गए हैं और साथ ही साथ गोभी के जो फ्लोरेट्स हैं उनके अंदर जो ये ग्रेवी है वो चली जाए और नमक का जो फ्लेवर है यानी कि वो नमक हर जगह चला जाए। बाद में आधा छोटी चम्मच पानी फिर से डाल दिया है ताकि पकने भर के लिए इसे अच्छे जो है इसे मिल जाए पानी। तो ढक करके इसे पका लेंगे तो बहुत ही बढ़िया तरीके से आलू हमारी कुक होंगी, क्योंकि आलू टाइट रह गई या कोई भी सब्ज़ी टाइट रह गई तो मज़ा नहीं आएगा खाने में। सब्ज़ी अच्छे से पक भी जानी चाहिए, साथ ही साथ टूटनी भी नहीं चाहिए, ऐसी हमको यहाँ पे जो है सब्ज़ी बना के तैयार कर रहे हैं हम। तो आप देख पा रहे हैं सारी चीज़ें पक चुकी हैं, लेकिन कुछ भी टूटा नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसे आपको अनयूजुअल चलाने की ज़रूरत नहीं होती है। सब्ज़ी एक बार अगर आपने पानी डाल दिया तो फिर धीमी आंच में पका रहे हैं तो इसे बार बार ना ही चलाएं तो अच्छा है। अब हल्के हाथों से नीचे से उठा करके इसे मिक्स कीजिए। देखिए अब दोस्तों देखिए, अगर गेस्ट के लिए और ढाबा स्पेशल हलवाई स्टाइल में सब्ज़ी बना रहे हैं तो थोड़ा तेल तो होना ही चाहिए। उससे क्या है ना, सब्जियों में हमारी अच्छी सी शाइनिंग आती है, सब्जियों का जो टेस्ट है वो बढ़ जाता है। इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल आपको ज़्यादा लग सकता है, बट आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। परफेक्टली कुक हो गई है हमारी आलू, बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। बार बार हर आलू को नहीं तोड़ेंगे, इससे हमारी जो सब्ज़ी के आलू हैं वो बिल्कुल वो सारी ही टूट जाएंगी। तो अब हमने यहाँ पे देखिए दोस्तों, लास्ट में गैस को बंद करके दो मिनट के लिए कवर करके या फिर पाँच मिनट के लिए आप छोड़ दीजिए। इसके बाद बस इसे हमने मिक्स नहीं करना है। कढ़ाई से मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी किसी अलग बर्तन में। और अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि ये दिखने में कितनी अच्छी लग रही है। हालांकि ये अभी बहुत ही ज़्यादा गर्म है, जैसे जैसे ये ठंडी होगी ये मसाले थोड़े से यानी कि जो ग्रेवी है ये गाढ़ी होगी और जो हमारी सब्ज़ी है वो दिखने में और भी बेहतरीन हो जाएगी।
अब दोस्तों आप इसे पूरी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, किसी भी चीज़ के साथ में खा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर कीजिए और लाइक का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों।